तो कंशल और में है कैं कि वेल North फाटीन कौ워서 जाने का आग होई है को जैसे के मेरे प्रिविट योज में हमने ये देखा है कि हमारा जो measures कौण पॉसका और नोमल बहुता है नोमली बटफ्लाई में जो रेंज रहता है एक वह रेंज Ronkal 했습니다 तो ट्रेट प्रॉफिटिबल नहीं रहता है इन्फाक्ट रिड नॉमली बटरफ्लाई एक आपका डेबिट स्ट्राठेजी रहता है तो रेंज क्रॉस करने के बाद हमारा एक डेबिट में आता है बाट हम जिस तरीके से बटरफ्लाइज प्लान करते हैं उसमेंघर रेंज क्रोस हो जाता है तब हमारे प्रॉफिट's हो जाता है दिष्टेव स्क्राइट स्में कोन्षिस ट्राइट लिए है अगर लॉज हो रहा होstoff तो उसके adjustments और evolves इसके होएगे तो यह trade आप हमारे website www.hedge.info जाके देख सकते हैं यह option strategies में reliance का trade है जो हमने आज post किया है तो इसमें basically हमने total लिए है पहला लेग जो हमने लिया है वह है 2600 पी का जो हमने बाइक किया है एक लोट अभी चलिए से डीटल में देखते हैं यह समझते है कि इसमें range क्रोश हो जाने के बाद भी हमारा profit fix कैसे हो जाएगा तो जैसे आप देख सकते हैं जो फॉर्स लेग है हमारा अन जो सेकेंड लेग हमारा उसमें 80 पॉइंस का difference है तो जो फॉर्स ट्वेंटी इसमें 60 पॉइंस का difference है तो जैसे अगर रेंज क्रोश हो जाता है तब भी हमारा नेट है जो 20 रुपीज का जो नेट हमारा favor में रहता है माइनेस जो भी ट्रेट का debit होगा तो ये ट्रेट में debit कितना है अगर हम 32.2 का एक lot buy कर रहे है 16.8 का दो lot sell कर रहे है और 11 रुपीज का एक lot हम buy कर रहे है तो हमारा net debit जो है नेट डेबिट जो है वो हो जाएगा 32.2 माइनस 16.8 का दो lot है और प्लस 11 रुपीज जो आता है अराउंड 9.6 तो 9.6 हमारा net debit होता है और रिलाइंस का lot size है 250 का तो अराउंड लेट से इसका maximum loss जो होगा वो 2200 के आसफास होगा और हमारा maximum loss होगा फेबेंड तक ये सारे तीनों legs जो है वो fab and expiry के है तो चलिए देखते है अगर trade नीचे आना start होगा तो क्या होगा तो अगर trade let's say 2600 के आसपास आ जाता है वासे नीचे जाना start करता है क्योंकि ये modified butterfly है अभी normally butterflies में आपका maximum profit आप expiry के end पे ही देखोगे बट अगर ये जो legs जो सरी के सा select किये जाते है अगर वह properly select किये जाते है तो trade उसी वाख profitable होना start हो जाता है जैसे हमारे favor में आना start होता है reliance लेक्ट चे उपर चले जाता है and 2600 के उपर रहता है for the entire month अगर वह 2600 पर नहीं आता है तो हमें हमारा net debit पता है कितना है net debit जो है वो है हमारा 9.6 रुपीज का अभी 9.6 रुपीज हमें cover करना है अभी इसमें हम क्या कर सकते है अगर reliance काफी उपर जाना start कर देता है यह reliance कुछ भी नहीं करता है for the entire month तो जब यह 2600 का and 2520 का difference अगर 9.6 के आसपास आता है तो जो first evolve जो हम कर सकते है वो है 2600 and 2520 का एक lot निकालके यह last दो legs को हम एक bull put जैसे treat कर सकते है और 9.6 का जो debit है वो हम cover कर सकते है वो हमारा first adjustment हो जाएगा और दूसरी चीज जो हम कर सकते है अगर let's say reliance sideways रहता है यह reliance उपर जाता है तो दूसरी चीज जो हम कर सकते है वो है 2520 का put हम उपर shift कर सकते है ताकि यह net debit हम और cover कर सके तो जैसे मैंने अपने पहले वीडियो में भी बताया है कि trade जब plan किया जाता है दो चीज़े सबसे important होती है एक जो आपका maximum profit उसी वक्त देना start हो जाना चाहिए अगर trade favor में जाया और दूसरा अगर trade favor में नहीं गया है तब आपके पास बहुत सारा time और बहुत सारे options होने चाहिए वो break even बिलाने के लिए इसका मैं आपको payoff graph दिखाता हूँ ताकि एक better understanding आया तो यह है reliance का payoff chart और जैसे कि मैंने कहा कि अगर वो हमारे favor में होना start हो जाता है अगर वो range cross कर देता है तब हमारा profit fix हो जाता है अगर reliance यह side उपर के side याने हमारे trade के opposite जाना start हो जाता है तब जो भी हमारे adjustments हों यह side पर होगे तो यह था हमारा payoff graph तो आपको अगर इसका payoff graph and trade logic देखना हो कि हमने reliance में trade actually क्यों plan किया है तो usually हमारा एक bias रहता है जिसके technical reasons रहते हैं काफी actually reasons रहते हैं कि हम trade plan करते है और उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे option तो क्योंकि हमें काफी queries आई है कि payoff graph and trade logic visible नहीं है users को तो मैं सिर्फ यह दिखाना चाहूँगा क्योंकि मैं subscribe user हूँ इसलिए मुझे इसका trade logic जो आप यहाँ पे देख सकते हैं and payoff graph मुझे दिख रहा है अगर आपको इसका trade logic and आपको इसका payoff graph देखना हो तो आप हमारा prime subscription पे subscribe कर सकते हैं हमारे website के through जो monthly 600 रूपीज का है and everyday जो हम trades देते हैं उसका आप payoff देखोगे उसका trade logic देखोगे and अगर आप यह सीख सकते हो कि अगर trade opposite जाता है तो उसको evolve कर से करते हैं तो one of the best learning है आपके trading journey के लिए क्योंकि अगर trade आपने लिया है और वो favor में जाता है तो उसमें आप ज्यादा सीख नहीं रहे अगर trade आपका favor में नहीं जाता है उसको adjust करते हैं evolve करते हैं वो एक actually better loaning रहता है जो आपको trading में help करता है यह ता reliance का trade मिलते है अगले episode में till then happy trading happy investing